हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी पढ़ाई में मन लगाने के लिए ग्यारह उपाय के बारे में, जिससे आपको पढ़ाई में अच्छी तरह से मन लगे। पहला उपाय है, पढ़ाई में ध्यान के लिए सही जगह चुनें। पढ़ाई करने के लिए सही जगह चुनें। पढ़ाई के लिए जगह चुनने के लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान रखें, जैसे पढ़ाई के लिए जगह चुनने के कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान रखें जिसके बारे में मैं बताना चाहती हूँ। पहला, पढ़ाई करने के एक ऐसा जगह ढूंढे जहाँ पर शांत वातावरण हो। पढ़ाई करने के लिए एक ऐसा जगह ढूंढे जहाँ किसी तरह का कोई आवाज़ ना हो, एकदम शांतिपूर्ण जगह हो। दूसरा है, ज़्यादा गर्मी या ज़्यादा ठंड ना हो। ज़्यादा गर्मी या ज़्यादा ठंड ना हो, वैसे जगह पे पढ़ाई करें। तीसरा है, बैठने के लिए एक अच्छा कुर्सी और टेबल रखें। बैठने के लिए एक अच्छा कुर्सी और टेबल रखें। चौथा है, किताबों को अच्छे से रखने की सुविधा हो। किताबों को अच्छे से रखने की सुविधा हो, वैसा जगह चुनें। पांचवा है, कुछ लोग पढ़ाई करते समय गाना सुनते हैं तो गाने को उतना ही सुने जिससे कि आपका मन विचलित ना हो। कुछ लोग पढ़ाई करते समय गाना सुनते हैं, लेकिन गाना उतना ही सुने जिससे कि आपका मन विचलित यानी कि डाइवर्ट ना हो। आप कहानी, कविता, नॉवेल पढ़ते समय ही म्यूजिक सुने। कहानी, कविता, नॉवेल पढ़ते समय ही म्यूजिक सुने, उसके बाद कोई और चीज़ पढ़ने के टाइम पर गाना ना सुने। छठा है, उस कमरे के बाहर डू नॉट डिस्टर्ब का बोर्ड लगाएं। उस जिस कमरे में आप पढ़ रहे हैं उस कमरे के बाहर डू नॉट डिस्टर्ब का बोर्ड लगाएं ताकि आपको कोई डिस्टर्ब कर, कर ना पाए। सातवां है, पढ़ाई करते समय परिवार वालों से कहे कि वह आपके कमरे में बार बार ना आए। पढ़ाई करते समय परिवार वालों से कहे कि वह कमरे में बार बार ना आए, जिससे कि आपका मन डाइवर्ट ना हो।
दूसरा उपाय है, पढ़ाई को अपने नियमित कार्य बनाएं। पढ़ाई को अपने नियमित यानी कि रेगुलर कार्य बनाएं। जैसे कि कोई भी आदमी है, पढ़ाई के अलावा और भी काम रहता है, उसी डेली का कार्य ही समझे पढ़ाई को भी। आपको एकाग्र होकर पढ़ाई करने के लिए कुछ इस तरह का प्लानिंग या योजना बनाना होगा। आपको कॉन्सेंट्रेट रखने के लिए प्लानिंग बनाना होगा। पहला है, हर दिन पढ़ाई करने के लिए टाइम टेबल चार्ट बनाएं और उसके समय के अनुसार पढ़ाई करें। हर दिन पढ़ाई करने के लिए टाइम टेबल चार्ट बनाएं और वही टाइम टेबल चार्ट के अनुसार पढ़ाई करें। दूसरा, पढ़ाई को दैनिक कार्य से अलग ना समझे। पढ़ाई को दैनिक कार्य से अलग ना समझे, वह रेगुलर कार्य की तरह ही समझे पढ़ाई को। तीसरा है, पढ़ाई करने के लिए हमेशा उत्साहित मोटिवेट रहें। पढ़ाई करने के लिए हमेशा उत्साहित रहें। चौथा है, पैंतालीस मिनट से ज़्यादा लगातार पढ़ाई का समय टाइम टेबल में ना रखें और बीच बीच में पाँच दस मिनट का ब्रेक लें। पैंतालीस मिनट से ज़्यादा लगातार पढ़ाई का पढ़ाई का समय ना रखें और बीच बीच में पाँच दस मिनट का ब्रेक लें। पांचवा है, ध्यान दें कि आपको दिन या रात किस समय पढ़ने में आसानी होती हो, उसी के अनुसार अपना समय चार्ट बनाएं। आपको ध्यान देने वाली बात है कि दिन या रात जिस समय पढ़ने में आपको आसानी होती है उसी के अनुसार अपना टाइम टेबल चार्ट बनाएं। ऐसा नहीं कि जरूर दिन में पढ़ना है तो पढ़ना है, जब आपको पढ़ने में आसानी हो उसी के अनुसार पढ़ाई करें। तीसरा है, ध्यान हटाने वाली चीज़ों को दूर रखें। ध्यान हटाने वाली चीज़ों को कहने का मतलब है मोबाइल, टेलीविज़न इत्यादि। आपकी पढ़ाई को किस प्रकार नुकसान होते हैं, चलिए जानते हैं। मोबाइल फ़ोन और टेलीविज़न।
पहला, इन चीज़ों की वजह से आप अपना ज़्यादातर पढ़ाई का समय दूसरी चीज़ों में बर्बाद कर देते हैं। इन चीज़ों की वजह से आप ज़्यादातर पढ़ाई का समय दूसरी चीज़ों में बर्बाद कर देते हैं, जैसे कि फ़ोन में कुछ देखना इत्यादि। दूसरा, मोबाइल फ़ोन पर लंबी बात हो या सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट पर लंबी चैट, दोनों प्रकार से आप पढ़ाई में याद किए हुए पाठ भूल जाते हैं। मोबाइल फ़ोन और लंबी बात हो या सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट पर लंबी चैट किसी से हो, उससे आपकी पढ़ाई को नुकसान पहुंचाती है, यानी कि जो भी आप पढ़े हो वो भूल जाते हैं। तीसरा है, अगर अच्छा पढ़ाई करना है तो इन इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों से दूर रहें। आपको अच्छा पढ़ाई करना है तो इलेक्ट्रॉनिक यंत्रों से दूर रहें, जैसे कि मोबाइल टेलीफोन। चौथा उपाय, अच्छे से पढ़ें। किसी भी चीज़ को अच्छे से पढ़ें। पहला है, अपने पढ़ाई के कार्यों को किसी भी प्रकार से अच्छे से समझते हुए पूरा करने के लिए अपना लक्ष्य तय करें। अपने पढ़ाई के कार्यों को किसी भी प्रकार से अच्छे से समझते हुए पूरा करने के लिए अपना लक्ष्य तय करें। जब तक आपका लक्ष्य ना हो तब तक पढ़ाई अच्छी नहीं होगी। सबसे पहले किसी भी स्टूडेंट को अपना लक्ष्य तैयार करना होता है। दूसरा है, अपनी मेहनत के लिए स्वयं को शाबाशी दें और उसी शाबाशी से प्रेरणा लेकर पढ़ाई में और मन लगाएं। अपनी मेहनत को स्वयं यानी कि खुद के लिए शाबाशी दें और उसी शाबाशी से प्रेरणा लेकर पढ़ाई में और मन लगाएं। तीसरा है, हमेशा सकारात्मक विचारों के साथ जुड़े रहें। हमेशा सकारात्मक विचार यानी कि पॉजिटिव थॉट के साथ जुड़े रहें और खाली समय में अच्छी प्रेरणादायक किताबें पढ़ें। खाली समय में यदि आप बैठे हैं तो उस सिचुएशन में अच्छी प्रेरणादायक किताबें पढ़ें, ऐसा नहीं कि कुछ भी पढ़ें, जिससे आपको इंस्पायरेशन होते हैं। चौथा है, अपने विचारों और एहसास को अपने दोस्त परिवार को बताएं और जानें क्या अच्छा है और क्या बुरा। अपने विचारों और एहसास को अपने दोस्त परिवार को बताएं और जानें क्या अच्छा है क्या बुरा है। किसी और से शेयर करने से कुछ कुछ सॉल्यूशन हो, होती है।
पांचवा, भले ही कम कम करके पढ़ें पर समझ कर पढ़ें। भले आप कम पढ़ें लेकिन समझ के पढ़ें। ऐसा नहीं कि पूरा पढ़ रहे पूरा पढ़ रहे और माइंड में कुछ घुस नहीं रहा है, ऐसे पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं। कम ही पढ़ें लेकिन समझ कर पढ़ें। पांचवा उपाय है अनुशासित रहें, डिसिप्लिन में रहें। किसी भी स्टूडेंट को डिसिप्लिन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। पढ़ाई में अनुशासित रहने के लिए क्या करें, पढ़ाई में अनुशासित रहने के लिए क्या करें उसके बारे में मैं बताऊंगी। पहला है, जब कभी भी आपका ध्यान गलत और जाने लगे उसे झट से रोकिए और पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। जब कभी भी आपका ध्यान गलत और जाने लगे तो उसे रोकिए और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। दूसरा है, धीरे धीरे आप नियमित रूप से टाइम टेबल के अनुसार पढ़ाई करेंगे तो आप अपने आप अनुशासित हो जाएंगे। धीरे धीरे आप नियमित रूप से टाइम टेबल के अनुसार पढ़ेंगे तो आप अपने आप अनुशासित हो जाएंगे, किसी तरह से कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। तीसरा, अगर आपका ध्यान तब भी दूसरी ओर जाने के लिए उत्तेजित हो रहा है, उत्तेजित यानी कि एक्साइटेड हो रहे हो किसी दूसरी चीज़ों को करने में, अपने पढ़ाई कमरे के दीवार पर एक कागज़ पर लिखकर चिपका दे, मैं पढ़ाई के समय मात्र पढ़ाई में ध्यान दूंगा और कुछ भी नहीं करूंगा। अगर आपको किसी और चीज़ करने में मन लग रहा हो तो पढ़ाई के टाइम पर तो आप अपने जिस रूम में पढ़ाई कर रहे हैं उस रूम में कागज़ पे लिख दे कि मैं पढ़ाई के समय मात्र पढ़ाई में ध्यान दूंगा और कुछ भी नहीं करूंगा। इससे आपका माइंड डाइवर्ट नहीं होगा। चौथा है, अगर आपको तब भी मुश्किल हो तो अपनी गलतियों को अच्छे से पहचानें और सुधारें। अगर आपको ये सब करने के बावजूद भी मुश्किल हो रही हो तो अपनी गलतियों को अच्छे से पहचानें और सुधारें। अच्छे से पहचानने और सुधारने का मतलब है कि खुद में सोचिए कि हम क्या गलत किए हैं और क्या इसमें सुधार करनी है। पांचवा, पढ़ाई को मज़ा समझकर पढ़े, ना कि बोझ के जैसे। पढ़ाई को मज़ा समझकर पढ़े, जैसे कि खेलने में अधिकतर स्टूडेंट को मज़ा आता है, उसी तरह पढ़ाई को भी खेल की तरह ही समझे, मज़ा लेकर पढ़े, बोझ के जैसा नहीं।
छठा, जाने कब आपको आराम करना है। आपको कब आराम करना है उसके बारे में मैं बताऊंगी। छठा उपाय है, आप प्रति पैंतालीस साठ मिनट में पाँच दस मिनट का ब्रेक ज़रूर लें, इससे दिमाग ताज़ा रहता है। इतना भी पढ़ाई ना करें कि आप अपने परिवार से दूर हो जाएं। हर चीज़ के लिए टाइम मैनेजमेंट होना बहुत आवश्यक होता है। आप प्रति पैंतालीस से साठ मिनट में पाँच दस मिनट का ब्रेक ज़रूर लें। ये मैं शुरू से ही बता रही हूँ कि पैंतालीस या साठ मिनट के मिनट में पढ़ें, उसके बाद पाँच दस मिनट का ब्रेक लेना ज़रूरी है, जिससे कि आपका दिमाग ताज़ा रहता है और पढ़ा हुआ चीज़ भूलते नहीं हैं। और इतना भी ना पढ़े कि परिवार से दूर होना पड़े। हर एक चीज़ के लिए टाइम मैनेजमेंट होना बहुत आवश्यक है। जैसे कि इतना टाइम, दस मिनट टाइम घर वालों को देना है, दस मिनट खेल में, इसी तरह टाइम मैनेजमेंट करके रखना बहुत ज़रूरी होती है। सातवां उपाय है, अपनी प्रगति को देखें। अपनी प्रगति यानी कि खुद क्या कर रहे हैं उसके बारे में अपने आप से कुछ ज़रूरी सवाल पूछें। आप अपने खुद से सवाल करें। सवाल क्या करना है? पहला सवाल करना है अपने से, मेरा मुख्य लक्ष्य क्या है? और खुद से सवाल करना है कि लक्ष्य मेरा क्या है। दूसरा, इस सप्ताह में मुझे स्कूल या कॉलेज का प्रोजेक्ट पूरा करना है। इस सप्ताह में मुझे कॉलेज स्कूल का प्रोजेक्ट पूरा करना है। खुद से सवाल करना, दूसरे से नहीं। तीसरा है, मुझे यह क्या क्या पढ़ाई पूरा करना है, क्या क्या पढ़ाई करना है वो खुद से पूछें। चौथा है, क्या मेरा टाइम टेबल और पढ़ने का तरीके मेरे लिए सही काम कर रहे हैं? जो आप टाइम टेबल बनाएं वो सही काम कर रहे हैं कि नहीं, वो खुद से पूछें। पांचवा है सवाल खुद से, इसमें सुधार लाने के और तरीके क्या हो सकते हैं? खुद से पूछे कि यदि आपके अंदर सुधार नहीं है तो इसे सुधार करने के लिए और क्या तरीके हो सकते हैं। आठवां उपाय है, अपने शरीर को पहचानें। अपने शरीर को पहचानें कि आपको कब क्या करना है, आपका दिमाग क्या करता है। आपको अपने शरीर को समझना होगा कि आपका दिमाग कब ज़्यादा पढ़ने का मन कर रहा है, रात को या दिन के समय। सही समय में ही सही कार्य करने को ही सफलता कहते हैं।
आपको अपने शरीर को समझना होगा कि आपका दिमाग कब ज़्यादा पढ़ने में मन कर रहा है, रात को या दिन को। उसी के अनुसार आप पढ़ाई करें। ऐसा नहीं कि रात में पढ़ना है तो पढ़ना है, जब आपका मन करे। सही समय में सही कार्य करने कोई सफलता कहते हैं। यदि आपको लगता है कि ज़्यादा पढ़ने में दिन में अच्छा लगता है तो उसी टाइम पढ़ें। नौवां उपाय, अच्छी नींद सोएँ। किसी भी स्टूडेंट को अच्छी नींद सोने से दिमाग ताज़ा रहता है। जब कोई व्यक्ति अच्छे से सोता है तो उसके हार्मोन सही तरीके से रेगुलेट होते हैं, जो दिमाग को मजबूत बनाते हैं और शरीर को आराम भी देते हैं। जब कोई व्यक्ति अच्छे से सोता है तो उसके हार्मोन सही तरीके से रेगुलेट होते हैं, दिमाग मजबूत बनते हैं और शरीर को आराम भी देते हैं अच्छी नींद सोने से। इससे छात्रों को पढ़ाई किए हुए पाठ को याद करने में मदद मिलती है। अच्छी नींद सोने से जो आप पढ़े हैं वो याद करने में मदद मिलती है। थके हुए शरीर से कभी भी पढ़ाई पर ध्यान या मन लगाना बहुत मुश्किल होता है और कभी-कभी नामुमकिन भी है। थके हुए शरीर से भी कभी-कभी पढ़ाई पर ध्यान मन नहीं लगता है और बहुत मुश्किल ही होता है। इसलिए ज़रूरत के हिसाब से प्रतिदिन सात आठ घंटा रात को ज़रूर सोना चाहिए। ज़रूरत के अनुसार प्रतिदिन सात आठ घंटा ज़रूर सोना चाहिए। दसवां उपाय है अच्छा खाना खाएं। अच्छा खाना खाने से हमेशा तंदुरुस्त रहेंगे और आप अपने सभी कार्य भी उत्साहित होकर कर सकेंगे। अच्छा फल, सब्जी और अनाज खाने से दिमाग की शक्ति बढ़ती है। यदि आपका अच्छा खाना है तो उस सिचुएशन में आपका शरीर हमेशा तंदुरुस्त और मन भी ताज़ा रहता है और पढ़ने में भी मन लगता है। इसलिए अच्छा फल, सब्जियां और अनाज खाने से दिमाग की शक्ति बढ़ती है। अच्छा खाना से पौष्टिक और संतुलित आहार से पढ़ाई में मन भी लगता है। ज़्यादा वसा युक्त मीठा। पौष्टिक और संतुलित आहार से पढ़ाई में मन भी लगता है। ज़्यादा वसा युक्त मीठा। कार्बोहाइड्रेट युक्त खाना ना खाएं क्योंकि इससे आपके शरीर को हानि पहुंचता है। कार्बोहाइड्रेट युक्त खाना नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे आपके शरीर को हानि पहुंचता है।
ग्यारहवा और अंतिम उपाय है, एक समय में एक ही काम करें। एक समय में एक ही काम करें। ऐसा नहीं कि अभी कुछ कर रहे हैं फिर तुरंत वही काम करने लगे, मतलब दो तीन काम एक साथ ना करें। एक ही समय में एक ही कर करने की आदत डालिए, ना सिर्फ पढ़ाई में बल्कि हर एक क्षेत्र में यह बहुत ही उपयोगी साबित होता है। किसी भी कार्य को एक समय में एक ही कार्य कीजिए और एक साथ दो तीन कार्य करने से गड़बड़ होती है, जिससे आपको पढ़ाई में मन नहीं लगेगी। कैसे करें एक समय में एक काम, कैसे करें एक समय में एक काम, उसके बारे में मैं बताऊंगी। पहला उपाय, अपना ध्यान पूरी तरीके से एक ही पार्ट के ऊपर रखिए। अपना ध्यान पूरी तरीके से एक ही पार्ट के ऊपर रखिए। जब आप किसी चीज़ को पढ़ रहे हैं उसको वही पढ़िए और कंप्लीट कीजिए। ऐसा नहीं कि थोड़ा ये पढ़े थोड़ा दूसरा चैप्टर पढ़ लिए, ऐसे में पढ़ाई अच्छी नहीं होगी। एक ही चीज़ में ध्यान रखिए। दूसरा है, जब एक पाठ या टॉपिक पूरा हो तभी दूसरे पर जाएं। जब कभी एक पार्ट यानी कि चैप्टर टू पढ़ रहे हैं उसको कंप्लीट करें तभी आप दूसरा टॉपिक या किसी चीज़ के बारे में पढ़ें। तीसरा, एक ही समय में बहुत सारे टॉपिक को पूरा करने की कोशिश से सभी कार्यों को अपूर्ण रखना पड़ सकता है। एक ही समय में बहुत सारे टॉपिक को पूरा करने की कोशिश से सभी कार्यों को अपूर्ण रखना, मतलब पूर्ण नहीं होता, यानी कि पूरा नहीं होता है। सारे टॉपिक को पूरा करने की कोशिश ना करें, एक टाइम पर एक ही टॉपिक पढ़ें। और आप लोग को अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।